हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका computer नॉलेज पे आधारित वीडियो लेसन्स के ग्यारहवें वीडियो में, जो कि डेडिकेटेड है ITI training officer, computer operator and programming assistant की पोस्ट की। पिछले वीडियो में हमने HTML की बात की थी। इस वीडियो में हम HTML के साथ साथ कुछ और लैंग्वेजेस की बात करेंगे, जैसे CSS and JavaScript की। हम इन तीनों की बात करें उससे पहले आपको HTML clear होना चाहिए। उसके अलावा आज जो हम बात करेंगे वो आपको क्लियर होना चाहिए, फिर हम चलेंगे वहां पे। सबसे पहले हम CSS की बात कर लेते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है cascading, cascading style sheet. Cascading का मीनिंग क्या होता है? जैसे आपके पास कोई पेपर है, उसके ऊपर एक दूसरा पेपर रख दिया, उसके ऊपर एक तीसरा पेपर रख दिया, इसे कहते हैं कैस्केडिंग। एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक। अब मान लो आप एक में छेद करें तो ये छेद तीनों में होगा, मतलब इसके बाद इसके, इसके बाद इसके, तो इसे कहते हैं कैस्केडिंग। जो एक के बाद एक, एक के बाद एक, मतलब एक के जस्ट बाद हो या एक के ऊपर हो, एक के ऊपर मीनिंग नहीं है, मीनिंग है इसका कैस्केडिंग का मतलब होता है एक के बाद एक क्रम हो, उसका एक, एक निश्चित क्रम हो, उसे कहते हैं कैस्केडिंग। तो CSS का फुल फॉर्म होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट। एक्चुअली में ये स्टाइलिंग करता है किसकी? सीट मीन्स होता है एक डॉक्यूमेंट, एक सीट होता है ये जिसके पास कुछ स्टाइलिंग्स के कोड लिखे रहते हैं, स्टाइलिंग के, और ये किसको स्टाइल करते हैं? HTML को स्टाइल करते हैं। यानी कि अभी जो हमने पिछले वीडियो में देखा कि HTML के हम कुछ कोड लिखते हैं बॉडी के अंदर, हेड के अंदर, हेड के अंदर तो डॉक्यूमेंट में आता नहीं है, लेकिन बॉडी के अंदर जो चीज़ें हम लिखते हैं वो हमारे वेब पेज पे दिखता है। तो उसमें कुछ हमें कलर डालना है, उसको कुछ बोल्ड करना है या उसको सेंटर में लाना है, राइट में ले जाना है, ये सारी चीज़ें कहलाती हैं स्टाइलिंग। ठीक है, तो स्टाइलिंग करने के लिए हमें CSS की जरूरत पड़ती है HTML में। तो CSS कुछ नहीं है, HTML में स्टाइल ऐड करने का एक कोड है। ठीक है, तो कैस्केडिंग स्टाइल शीट को HTML में कैसे इंसर्ट किया जाता है या कैसे लगाया जाता है स्टाइलिंग करने के लिए, देखो आप एक चीज क्लियर कर लो कि एक HTML जो टैग्स हम यूज करते हैं वो केवल HTML के डेटा को डिस्प्ले करवाते हैं। जो आप HTML tags का यूज करके जो भी टेक्स्ट लिखोगे उन सबको वो केवल डिस्प्ले करवाएगा। उसमें स्टाइलिंग को ऐड करने के लिए हमें CSS की जरूरत पड़ती है। और CSS को HTML में तीन तरीके से अप्लाई किया जा सकता है, यानी कि कैस्केडिंग स्टाइल शीट को HTML में अप्लाई करने के तीन तरीके हैं। पहला है इनलाइन, ठीक है, दूसरा है इंटरनल, इंटरनल CSS कह सकते हैं, और तीसरा एक्सटर्नल CSS।
हम इन तीनों का एग्जाम्पल देखेंगे जब हम वी एस कोड यानी कि कोड एडिटर से हम HTML, जैसे हमने पिछले वीडियो में HTML का कोड बनाया था वैसे जब कोड बनाएंगे तो हम तीनों को समझ लेंगे, ठीक है। तो अब फिलहाल के लिए आप केवल नाम याद रखिए, इनलाइन, इंटरनल और एक्सटर्नल, इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हालांकि CSS से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन अभी तक नहीं पूछा गया है, बट इन केस पूछा जाए इसलिए मैंने इसके बारे में कुछ चर्चा कर दी है, इससे ज़्यादा आपसे नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं JavaScript की। JavaScript क्या है, इसको समझने से पहले हम एक चीज़ समझते हैं programming लैंग्वेजेस के बारे में। एक्चुअली में ये बात programming लैंग्वेजेस की नहीं है, एक्चुअली में ये बात है वेब वेबसाइट की। देखो आप एक चीज़ समझ लो यहाँ पे कि एक वेबसाइट कैसे काम करता है। एक्चुअली में एक सर्वर होता है, जब तक एक सर्वर नहीं होगा वेबसाइट नहीं होगी। एक सर्वर होता है, सर्वर का मतलब है दूर कहीं कोई एक computer है जो कि बहुत पावरफुल है, स्ट्रांग है, ठीक है, और इसके पास कुछ कोड रखे, लिख, लिख के रखे हुए हैं, कुछ डेटा रखा हुआ है इस computer के पास, और इंटरनेट के थ्रू, इंटरनेट है ये यहाँ पर, इंटरनेट, इंटरनेट से ये भी कनेक्टेड है और इंटरनेट से बहुत सारे कंप्यूटर, छोटे-छोटे दूसरे कंप्यूटर्स कनेक्ट हो सकते हैं कैसे भी, जैसे हम लोग कनेक्ट होते हैं मोबाइल से, computer से, है ना, इंटरनेट का यूज़ करके। अब यहाँ से ये सारे क्लाइंट्स, क्लाइंट वन, क्लाइंट टू, ऐसे हजारों क्लाइंट हैं, ये लोग कुछ डेटा रिक्वेस्ट करते हैं, रिक्वेस्ट भेजते हैं, रिक्वेस्ट डेटा के लिए। जैसे हम लोग गूगल डॉट कॉम भेजते हैं, एड्रेस बार में लिख कर भेजते हैं, दैट इज अ रिक्वेस्ट। हम एक वेब पेज चाहते हैं सर्वर से, तो ये जो रिक्वेस्ट है वेब पेज का, ये इंटरनेट के थ्रू होते हुए पहुंचता है इस सर्वर तक। फिर ये सर्वर देखता है कि किस तरीके का रिक्वेस्ट है, फिर ये उस पेज का डेटा यानी कि उस पेज का HTML कोड इसको भेजता है। फिर ये इसी रास्ते से आकर हमारे क्लाइंट के मशीन तक पहुंचता है और वो पेज हमारा ब्राउजर जो है उस HTML कोड को रीड करता है और हमें डिस्प्ले करवा देता है। तो ये जो सर्वर है इसने क्या भेजा था, HTML कोड CSS के साथ, ठीक है, भेजा, और हमारे, हमारे computer ने यानी कि क्लाइंट के computer ने उसको, computer पे जो ब्राउजर है उसने उस HTML को समझा, CSS को समझा और उस तरीके के स्टाइलिंग के साथ वो पेज को डिस्प्ले करा दिया। तो इसलिए हमारे पास अलग-अलग वेबसाइट के अलग-अलग डिजाइन में चीज़ें दिख रही होती हैं, ठीक है। <clears throat> अब बात समझिए, इस computer यानी कि ये जो सर्वर है, सर्वर के पास कुछ कोड रखा हुआ है। जब रिक्वेस्ट आता है तो वो कोड रन होता है, एग्जीक्यूट होता है, जिससे कि हमारा आउटपुट यानी कि सर्वर आउटपुट जनरेट करके इस कम, इस क्लाइंट के रिक्वेस्ट को फुलफिल करता है, ठीक है। उसी तरह क्लाइंट के भी computer पे आप देखेंगे, जब भी आप कोई वेबसाइट कभी-कभी जब आप खोलते होंगे तो कहीं क्लिक करने पर कुछ चीज़ पॉपअप होके आता है, कहीं क्लिक करने पर कुछ चीज़ पॉपअप होके आता है। तो वो सारी जो चीज़ें होती हैं वो सर्वर तक नहीं जाती, वो क्लाइंट साइड पे ही आती। एक बार सर्वर पे आपने रिक्वेस्ट किया, सर्वर ने आपको डेटा दे दिया, अब जो कुछ हो रहा है वो क्लाइंट पे ही हो रहा है। जब आप फाइनल सबमिट करते हैं तब कुछ सर्वर पे डेटा जाता है। जैसे आप कोई एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं या कोई गूगल फॉर्म टाइप का भर रहे हैं, तो जब आप फाइनल सबमिट करते हैं तभी वो डेटा सर्वर पे जाता है, नहीं तो बाकी आप जब यस नो क्वेश्चन में फिल कर रहे हैं तो कुछ गलत हो गया तो वहीं पे बताता है कि ये रॉन्ग है। ये सब क्लाइंट के मशीन पे ही हो रहा होता है। इसका मतलब है कि क्लाइंट के कंप्यूटर में भी कुछ एग्जीक्यूट हो रहा है, है ना, और सर्वर पे भी कुछ एग्जीक्यूट हो रहा है, दोनों तरफ काम चल रहा है, ठीक है। जब जिसकी जरूरत हो उस तरीके से काम होता है। यानी कि हम अगर एक वेबसाइट की बात करें, जब भी एक वेबसाइट की हम बात करेंगे, है ना, तो हमारा जो प्रोग्राम है यानी कि हमारा जो पूरा वेबसाइट है वो दो पार्ट में बढ़ जाएगा। इसके पास एक होगा क्लाइंट साइड कोड और एक क्या होगा, सर्वर साइड कोड, राइट होगा। आपको समझ में आया होगा। देखिए हमने देखा कि जब जब हमारे पास अगर हम कोई वेबसाइट बना रहे हैं तो दो पार्ट होंगे उसके, एक होगा क्लाइंट साइड, उसका क्लाइंट साइड, और दूसरा होगा सर्वर साइड। सर्वर साइड से कहने का मेरा मतलब है कि वो कोड जो सर्वर पे एग्जीक्यूट होंगे, क्लाइंट पे एग्जीक्यूट नहीं हो सकते, और वो कोड जो क्लाइंट पे एग्जीक्यूट होंगे सर्वर पे एग्जीक्यूट नहीं हो सकते। मतलब सर्वर पे एग्जीक्यूट हो सकते हैं लेकिन वो क्लाइंट पे ही एग्जीक्यूट हो जाते हैं। किस लिए, क्यों हो जाते हैं? क्योंकि सर्वर पे आना जाना, इंटरनेट को यूज करके जाना, उसमें कुछ समय लगेगा ना इनपुट आउटपुट होने। मतलब जब अगर आपने कुछ क्लिक किया उसका रिस्पॉन्स आने में सर्वर पे अगर वो एग्जीक्यूट होगा तो आने में रिस्पॉन्स टाइम लगेगा, लेकिन अगर क्लाइंट पे ही एग्जीक्यूट हो गया वो क्लिक का जो भी कोड है तो आपको तुरंत आउटपुट मिलेगा। इसलिए कुछ कोड्स को क्लाइंट साइड पे ही एग्जीक्यूट कराया जाता है, कुछ कोड को सर्वर साइड पे, जो कि बहुत ज़रूरी है, वो क्लाइंट साइड पे नहीं हो सकता, उसे सर्वर साइड पे एग्जीक्यूट कराया जाता है। इसका मतलब कि दो तरीके के लैंग्वेजेस होंगे, एक ऐसा लैंग्वेज जो क्लाइंट क्लाइंट के मशीन पे ही एग्जीक्यूट हो जाए, एक और बाकी लैंग्वेज ऐसा जो उसे जिसे सर्वर मशीन चाहिए जो एग्जीक्यूट होने के लिए ना। तो यहाँ से हमने पहले भी programming लैंग्वेजेस के टाइप्स देखे हैं, यहाँ पर एक और टाइप मिलेगा कि कुछ लैंग्वेज क्लाइंट साइड लैंग्वेज होते हैं, है ना, और कुछ लैंग्वेज कहाँ सर्वर साइड लैंग्वेज होते हैं, है ना। सर्वर साइड लैंग्वेजेस के तीन एग्जाम्पल हैं, एक है पीएचपी, एक है एएसपी और एक है जेएसपी, है ना। इन तीनों का नाम आप याद रख लेना। पीएचपी का फुल फॉर्म होता है pre processor, hypertext pre processor इसका नाम है, hyper text pre processor, hyper text pre processor, है ना, यानी कि वेब पेजेस के हाइपर टेक्स्ट को ये पहले ही प्रोसेस करता है, ठीक है। दूसरा एएसपी का फुल फॉर्म है active server pages, active server pages, और जेएसपी का फुल फॉर्म है जावा सर्वर पेजेस, ठीक है। ये तीन लैंग्वेजेस सर्वर साइड की स्क्रिप्टिंग के लिए, सर्वर साइड कोडिंग के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है। अब क्लाइंट साइड की बात करते हैं। क्लाइंट साइड के लिए पहले, बहुत पहले प्रयोग किया जाता था एक लैंग्वेज जिसका नाम था VB, visual basic, visual basic, है ना। लेकिन अब ये जीरो हो गया, अब इसका प्रयोग नहीं होता। इसके, इसको बनाया था माइक्रोसॉफ्ट ने विजुअल बेसिक को, लेकिन अब इसका प्रयोग बिल्कुल नहीं होता। अब एक ही लैंग्वेज क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग के लिए प्रयोग किया जाता है मोस्टली 99% केसेस में, वो है Javascript, जिसे ही हम यहाँ पढ़ने आए हैं। तो हम Javascript को पढ़ें उससे पहले आप समझ लीजिए कि Javascript एक क्लाइंट साइड, क्लाइंट साइड का लैंग्वेज है। आजकल हालाँकि जावा के सर्वर साइड वर्जन भी आ गए हैं, लेकिन हम वहाँ नहीं जाएँगे, हम Javascript के केवल क्लाइंट साइड वर्जन को ही देखेंगे। मेनली Javascript क्लाइंट साइड पे ही एग्जीक्यूट होता है, तो ये क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। तो कई बार इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि Javascript कैसा लैंग्वेज है, यह है client side, client side scripting language, ठीक है। समझ में आई बात? चलिए, अब Javascript एक क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, तो ये एग्जीक्यूट कहाँ होगा? ये एग्जीक्यूट होता है ब्राउजर में, वेब ब्राउजर जो आपका है। वेब ब्राउजर की एग्जांपल देख लो आप, क्रोम, मोजिला, फायरफॉक्स, है ना। उसके अलावा एज, एज है, उसके अलावा इंटरनेट एक्सप्लोरर, है ना, उसके अलावा Brave, B R A V, Brave भी एक, एक ब्राउजर है। इसके अलावा विवाल्डी भी एक ब्राउजर है। इसके अलावा यूसी ब्राउजर भी एक ब्राउजर है। इसके अलावा ओपेरा एक ब्राउजर है। इसके अलावा एपिक एक ब्राउजर है, है ना। ये सब बहुत सारे डिफरेंट टाइप का काइंड ऑफ ब्राउजर है। ब्राउजर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा एक वेब ब्राउजर नहीं है, ठीक है। तो वेब ब्राउजर क्या करता है, कल हमने देखा था कि HTML फाइल्स को ओपन कर सकता है। HTML फाइल में जो भी HTML में जो भी हम मार्कअप लिखते हैं उसको वो समझ के उसको डिस्प्ले कराता है। इसके अलावा ब्राउजर Javascript के कोड को भी एग्जीक्यूट कराता है, ठीक है, रन टाइम पर, यानी कि क्लाइंट साइड में ब्राउजर Javascript के कोड को एग्जीक्यूट कराता है। तो हम ये Javascript का कोड लिखते कहाँ हैं? हम ये Javascript का कोड लिखते हैं HTML फाइल में। HTML के साथ ही ये Javascript का कोड लिखा जाता है। जब ये HTML का फाइल लोड होता है ब्राउजर में, तब ये Javascript का कोड भी एग्जीक्यूट हो जाता है, ठीक है। Javascript का कोड कहाँ लिखना है ये हम देखेंगे। Javascript का कोड दो तरीके से लिखा जा सकता है, एक तो इंटरनल, दूसरा एक्सटर्नल।
दो तरीके से JavaScript का कोड हम लिख सकते हैं, ठीक है। हम दोनों तरीके देखेंगे। अब JavaScript क्या कर सकता है ये थोड़ा समझ लेते हैं। JavaScript क्या कर सकता है, क्योंकि JavaScript HTML के एक HTML में कुछ भी कर सकता है। HTML के जैसे हेडिंग वन, आपने कोई हेडिंग वन के अंदर कोई टेक्स्ट दिया, उसके टेक्स्ट को बदल सकता है, हम्म, क्लिक होने पर कुछ इवेंट जनरेट कर सकता है, कुछ आपको मैसेज दे सकता है, पॉपअप दे सकता है। ये सारे काम JavaScript कर सकता है। मतलब आप ये समझो कि आपके वेबसाइट पे जितनी भी डायनेमिक चीज़ें होती हैं, कुछ क्लिक पर कुछ हुआ, कुछ इधर से उधर हुआ, डायनेमिकली जितनी चीज़ें हो रही हैं वो सब JavaScript कर रहा होता है, ठीक है। ये बात आपको समझ लेना चाहिए, क्योंकि H T M L, H T M L के पास एक्टिविटी कुछ नहीं होती। ये एक स्टेटलेस, स्टेटलेस लैंग्वेज है और ये कुछ भी नहीं करता, ये बस डेटा डिस्प्ले करा देता है, इसके अलावा ये कुछ नहीं कर सकता। इसमें जितने भी जान डालता है वो JavaScript डालता है। इसमें स्टाइल कौन डालता है? CSS। अब तक आपको समझ में आ गया होगा। और इसमें एक्टिविटी, इसमें जो, जो एक्टिवनेस है वो डालता है JavaScript। HTML अपने आप में एकदम डल लैंग्वेज है, बस ये आपने कुछ मार्कअप किया, कुछ टैग लगाए, ये उसको डिस्प्ले करा देगा जैसा आप चाहते हैं, बाकी ये कुछ नहीं करेगा। इसमें स्टाइल भी डालना है तो आपको CSS डालना पड़ेगा, अगर इसमें कुछ एक्टिविटी डालना है तो आपको JavaScript डालना पड़ेगा, ठीक है। तो इतना समझने के बाद चलिए, कल हमने HTML का एग्जाम्पल देख लिया था, इसके ये, कुछ इंपॉर्टेंट यून टैग्स हमने देख लिए थे। आज हम CSS को देखेंगे। CSS बहुत कम देखेंगे, इसमें ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा बेसिक जो आपको जानना है वो हम मैं बताऊंगा आपको लाइव, और JavaScript को हम थोड़ा सा देखेंगे, ठीक है। एक चीज मैं यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये JavaScript जावा नहीं है, आपने एक नाम जरूर सुना होगा जावा लैंग्वेज का। ये जावा और ये JavaScript में दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। तो ये जावा, वो जावा, वो ये JavaScript वो वाला जावा नहीं है, ये JavaScript बिल्कुल अलग लैंग्वेज है, इसे ये एक क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं लाइव CSS एंड JavaScript को। इसके पहले कि हम लोग लाइव प्रोग्राम को देखें, JavaScript को, HTML, CSS को एक साथ, उसके पहले कुछ चीज़ें मैं आपको बता देना चाहता हूँ। सब, सबसे पहली बात कि HTML और CSS है ना, ये दोनों एक साथ रहते हैं। क्यों? HTML स्ट्रक्चर बनाता है वेब पेज का, CSS उसमें स्टाइलिंग करता है, और ये दोनों ही programminglanguage नहीं है, ठीक है। ये दोनों programminglanguage नहीं है, पहली बात। ये दोनों मार्कअप, मतलब HTML मार्कअप लैंग्वेज है, CSS केवल स्टाइल शीट है, ठीक है। अब हम बात करते हैं programminglanguage की, जो है JavaScript, जिसको हम पहली बार कोई programminglanguage की बात करने वाले हैं या उसको देखने वाले हैं। तो हम JavaScript को देखें उससे पहले आपको कुछ चीज़ें programminglanguage के बारे में जान लेनी चाहिए। सबसे पहली बात कि जब किसी भी programminglanguage में क्या लिखा जाता है, इंस्ट्रक्शंस या कोड या स्टेटमेंट्स लिखा जाता है। तो ये जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं उनको बहुत ज़्यादा लिखने पर वो बड़ा, बड़ा प्रोग्राम बन जाता है, ठीक है। अब आप जब भी किसी प्रोग्राम को तोड़ेंगे, यानी कि जैसे अगर हम आप एक बुक को तोड़ें तो बुक में पेजेस मिलेंगे, पेजेस को तोड़े तो उसमें पैराग्राफ मिलेंगे, पैराग्राफ को तोड़े तो उसमें सेंटेंसेस मिलेंगे, सेंटेंसेस को तोड़े तो उसमें वर्ड्स मिलेंगे, है ना। वर्ड्स को फिर तोड़ने पर केवल लेटर्स मिलेंगे जो कि किसी काम के नहीं होंगे, अकेला लेटर कुछ नहीं कर सकता। <clears throat> उसी तरह programminglanguage में भी जब आप किसी प्रोग्राम को तोड़ेंगे तो सबसे छोटे स्तर पर आपको मिलेगा टोकन। यानी कि आप ऐसा समझिए कि जैसा हमें किसी बुक में सबसे छोटा चीज वर्ड मिलता है, वैसे प्रोग्राम का सबसे छोटा पार्ट टोकन कहलाता है। तो कई बार इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट प्रोग्राम का क्या कहलाता है, तो वो कहलाता है टोकन। अब टोकन बहुत तरीके के होते हैं। टोकन में आ सकता है कीवर्ड, ठीक है, दूसरा आ सकता है आइडेंटिफायर, आइडेंटिफायर, ठीक है, तीसरा आ सकता है ऑपरेटर। आइडेंटिफायर के अलावा एक और चीज आता है, उसका नाम है लिटरल, लिटरल है ना। उसके बाद <clears throat> पंक्चुएटर, ये सारी चीजें आ सकती हैं। अब देखो आप कीवर्ड क्या होता है। हर programminglanguage के पास अपने कुछ रिजर्व्ड वर्ड्स होते हैं। रिजर्व्ड वर्ड्स का मतलब कुछ वर्ड वो रिजर्व करके रखता है, उसका प्रयोग आप अपने किसी मीनिंग के लिए नहीं कर सकते, उसका वही मीनिंग रहेगा जो वो programminglanguage ने जिस मीनिंग के लिए उसको बनाया है। ऐसे वर्ड्स को कहते हैं कीवर्ड। ये रिजर्व्ड वर्ड्स होते हैं, इनका स्पेशल मीनिंग होता है, हम इसको प्रोग्राम के समय देखेंगे। आइडेंटिफायर, जब आप प्रोग्राम करते हैं तो आपको कुछ चीज़ों को आप, आपका अपना नाम देना होता है, मतलब उसको नाम देते हैं, क्योंकि नाम नहीं देंगे तो बहुत सारी चीज़ों को आप हैंडल नहीं कर सकते हैं ना। वेरिएबल बनाकर उसमें कुछ चीज़ों को स्टोर करते हैं। तो जब आपने, आप किसी प्रोग्राम, अपने प्रोग्राम में किसी भी पार्ट को कुछ नाम दे दें तो उसे आइडेंटिफायर कहते हैं, यानी कि आइडेंटिफायर के थ्रू ही आप नाम देते हैं। आइडेंटिफायर को लिखने के कुछ रूल्स होते हैं, जैसे कि ये इसमें स्पेस नहीं आ सकता। आइडेंटिफायर जब आप लिखेंगे तो इसमें स्पेस यूज नहीं हो सकता, इसमें इसका पहला लेटर डिजिट नहीं हो सकता, ये नंबर से शुरू नहीं हो सकता, हमेशा लेटर से ही शुरू होगा, ठीक है। और इसमें आप अंडर स्कोर का यूज कर सकते हैं, अंडर स्कोर जैसे ए अंडर स्कोर बी, ये वाला जो कैरेक्टर है ना, इसका प्रयोग कर सकते हैं, ये वाला आइडेंटिफायर हो सकता है। तो जब भी आप प्रोग्राम के किसी पार्ट को अपना नाम देते हैं, आप कुछ अपने तरफ से नाम देते हैं ताकि हम इसको बाद में यूज कर पाएं, तो उसको हम कहते हैं आइडेंटिफायर। और इसके कुछ रूल्स होते हैं, ये आपको जानने हैं, मैंने बता दिए इतने रूल सबका काम हो जाएगा। ऑपरेटर क्या होता है, जैसे प्लस माइनस मल्टीप्लाई है ना, उसके अलावा ग्रेटर देन लेस देन, हम्म, ये सारे ऑपरेटर हैं, ठीक है। जैसे कंपेयर, कंपैरिजन के लिए ऑपरेटर इक्वल इक्वल टू से चेक होता है कि क्या दो ए और बी बराबर हैं, है ना। ये कुछ ऑपरेटर्स हैं जो कि टोकन्स ही होते हैं। लिटरल क्या होता है, जैसे आपने चार लिखा तो चार एक वैल्यू है, नंबर है, कांस्टेंट है, इसलिए कहलाता है literal. Literal means constants, constant. देखो वेरिएबल हम लिखेंगे आइडेंटिफायर की मदद से, जब भी आप कोई आइडेंटिफायर लिखेंगे वो वेरिएबल होगा, उसकी वैल्यू चेंज हो सकती है। लेकिन लिटरल क्या होता है, उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती। चार, जैसे आपको किसी का नाम देना है तो आप नाम दिखेंगे अजय, तो जो नाम होता है इस, इसको कहते हैं स्ट्रिंग टाइप का, ये स्ट्रिंग है डेटा। हम डेटा को और अंदर जाकर समझेंगे जब हम हम डेटा को जब प्रोग्राम कर रहे होंगे तो और तरीके से समझेंगे, लेकिन अभी आप समझिए कि डेटा जो वैल्यू आप किसी प्रोग्राम में देते हो बहुत तरीके हो सकते हैं। नंबर हो सकता है, है ना, डेसिमल नंबर हो सकता है 4.28 ऐसे, और स्ट्रिंग हो सकता है ऐसे नाम वाम जब भी हम कैरेक्टर का यूज़ करते हैं तो वो स्ट्रिंग हो जाता है। बुलियन वैल्यू होता है ट्रू फॉल्स, है ना, ये सब भी वैल्यूज होते हैं। बुलियन वैल्यू 0 और 1 का ही रिप्रेजेंटेशन है, ट्रू या फॉल्स, तो ये लिटरल कहलाते हैं। पंक्चुएटर, कभी आपको सेमी कॉलन देना होगा, कभी आपको ये पैरेंथेसिस देना होगा, कभी आपको ऐसा ब्रैकेट देना होगा, है ना, कभी आपको ऐसा ब्रैकेट देना होगा। तो ये सारी चीज़ें पंक्चुएटर कहलाते हैं, क्योंकि ये प्रोग्राम को सही तरीके से स्टाइल करने में, सही तरीके से लिखने में हमारी मदद करती है, ठीक है। तो अपने हमारे JavaScript को जब हम देखेंगे तो हमें ये सारी चीज़ें मिलेंगी, keyword, identifier, operator, literal, punctuator, ठीक। चलिए अब हम live H T M L, C S S और JavaScript को एक साथ देखते हैं। चलिए, आपको याद होगा हमने ये कल किया था example dot H T M L, है ना, और इसका रिजल्ट हमने देखा था, ये वाला था। इसी के साथ हम कुछ बात करते हैं। पहले मैं CSS की बात करता हूँ, इनलाइन CSS कैसे डाला जाता है। तो आपको याद होगा कल मैंने एट्रीब्यूट की बात की थी कि हर टैग में कुछ एट्रीब्यूट ऐड किया जा सकता है। हाँ, ये ज़रूर है कि कौन से टैग में कौन सा एट्रीब्यूट नहीं लग सकता, ये भी है, बट फिलहाल के लिए हमें उसकी चिंता नहीं करनी है। एक एट्रीब्यूट है जो हर टैग में लग सकता है, उसका नाम है स्टाइल। स्टाइल है ना, वो CSS वाला ही टैग है। जैसे मान लीजिए ये हमारा आई और बी के अंदर हमने ये लिखा हुआ है, this is my first web page, ठीक है। या ये वाला पी वाला देखिए, इसके अंदर मैं लिख रहा हूँ, मैं आ, एक चीज ऐड करता हूँ, this is an example paragraph, I am a paragraph to give you an example, ठीक है। अगर तो अगर ठीक है, अब मैं इसको सेव करता हूं और आपको दिखाता हूं इसका आउटपुट क्या है, ये है, ठीक है। अब हम इसमें स्टाइलिंग ऐड करते हैं। तो एक, एक जो एट्रीब्यूट मैं आपको बात कर रहा था वो हर टैग में अवेलेबल है, उसका नाम है स्टाइल। ऐसे एट्रीब्यूट ऐसे लगाते हैं, स्टाइल इक्वल टू, आप अगर देखेंगे तो एक एट्रीब्यूट हमने यूज किया था H R E F A के साथ जो काम करता है, उसमें उसका भी जो तरीका है लिखने का वो वही रहता है। एट्रीब्यूट को लिखने का तरीका हमेशा ऐसा ही रहता है, एट्रीब्यूट फिर इक्वल टू का साइन और फिर इन दो कोटेशन मार्क्स के अंदर जो कुछ भी आप डेटा देना चाहते हैं वो देते हैं। तो हमने क्या लिखा है, स्टाइल इक्वल टू दिस, और स्टाइल के अंदर हम दे सकते हैं कलर, कलर के बाद देखिए कोलोन देना होता है रेड सपोज, और ये सेमी कोलोन बताता है कि यहाँ पर ये ख़त्म हो गया, मतलब एंड करना होता है। इसको मैं कंट्रोल एस कर रहा हूँ। अब देखिए ज़रा इसका आउटपुट मैं आपको दिखाता हूँ।
ये देखिए स्टाइलिंग इसे कहते हैं। समझ में आई बात आपको आई होगी। जैसे एच वन का कलर अगर मैं मुझे ब्लू करना है तो मैं फिर से करूँगा style equal to colour blue, ठीक है, कंट्रोल एस, और मैं ये देखिए इसका कलर ब्लू हो गया ना स्टाइल। तो ये स्टाइलिंग करने का तरीका है। तो ये जो तरीका मैंने अपनाया इसे कहते हैं इनलाइन। इनलाइन मीन्स कि देखो आप, आपको जिस टैग में आ, स्टाइल लगानी है उसी टैग के अंदर, उसी टैग के लाइन में आपने जाकर वो स्टाइलिंग लगाई, इसे कहते हैं इनलाइन। आपको याद होगा इनलाइन मैंने पहली बात की थी, है ना। लेकिन गूगल इनलाइन को सपोर्ट नहीं करता, वो कहता है इनलाइन टैग्स नहीं यूज होने चाहिए। तो हाँ, इनलाइन, इनलाइन के अलावा क्या टैग है मैं बताता हूँ, क्या तरीका है CSS को ऐड करने का वो मैं बताता हूँ। दूसरा तरीका अगर आपको याद हो तो वो है इंटरनल, है ना, इंटरनल CSS। वो कैसे करते हैं देखिए, वो हम ऐसे, मैंने इनलाइन टैग हटा दिया है ना, इनलाइन CSS हटा दिया। अब मैं क्या करूँगा, internal tag in sorry internal CSS को यूज करने के लिए हम क्या करते हैं, हम हेड सेक्शन के अंदर जाते हैं और सबसे लास्ट में, मतलब हेड में मान लो आप और कुछ और मेटा डेटा डाले हुए हो, तो सबसे लास्ट में जहां पर हेड क्लोज होता है, हेड के जस्ट अंतिम केस में हम एक, एक नया टैग यूज करते हैं जिसका नाम है स्टाइल। HTML के पास एक स्टाइल नाम का टैग है, है ना, और इस टैग के अंदर आप जो कुछ भी दोगे ना वो CSS होगा, इसके अंदर CSS लिखा जाता है ना। HTML खुद प्रोवाइड करता है कि आप स्टाइल टैग के अंदर CSS लिख सकते हैं, लेकिन इसे हमें हेड के अंदर ही डालना होता है, ठीक है। अब यहां से कैसे डालते हैं, जैसे मुझे एच वन का, एच वन का कलर चेंज करना था तो मैं यहाँ पे लिखूंगा एच वन, और एच वन के जस्ट बाद मैं ये कर्ली ब्रैकेट शुरू करूंगा और इसके बीच में वो मैं स्टाइल लिख दूंगा जो मुझे देना है, जैसे कलर ब्लू, या मैं इसको भी देता हूं ग्रे, ठीक है। और जो पी था, पी को मतलब पैराग्राफ टैग को, इसमें डायरेक्ट टैग लिखकर आप इसको कोई भी स्टाइल दे सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं आपको एक ही स्टाइल कलर की बात कर रहा हूँ, मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाना चाहता हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा बातें नहीं कर रहा हूँ, दूसरी स्टाइल्स की बात नहीं कर रहा हूँ। और अगर आप देखेंगे तो उसका कलर ग्रे हो चुका है, ये ग्रे कलर है और ये रेड हो चुका है, है ना। तो आप ऐसे भी स्टाइल अप्लाई करते हैं तो इसे कहते हैं इनलाइन स्टाइलिंग, ठीक है। अब सॉरी आई एम सॉरी, जब आप ऐसे स्टाइलिंग करते हैं तो इसे कहते हैं इंटरनल स्टाइलिंग, ठीक है। एक्सटर्नल स्टाइलिंग कैसे होता है? एक्सटर्नल स्टाइलिंग के लिए हम इसको हटा देते हैं, हम हेड की प्रयोग नहीं करते। हम क्या करते हैं, एक बाहर से, एक बाहर यानी कि बाहर मीन्स एक, एक हम फाइल क्रिएट करते हैं जिसका एक्सटेंशन होता है CSS। जैसे मैंने इसका नाम दिया स्टाइल डॉट सी एस एस, एक मैंने नया फाइल बनाया, ये CSS फाइल है और इसके अंदर मैं वो जैसा इनलाइन में जैसा लिखा था ना स्टाइल वैसा लिख दूंगा एच वन कलर इसको मैं देता हूँ ग्रीन, ठीक है। और उसके बाद हमने पी में देखा था, पी पी को मैं कलर दे रहा हूँ ब्लू, ठीक है। और इसको बस मुझे सेव कर देना है, सेव। और इस स्टाइल सीट को हमें क्या करना है, ये तो बाहर एक नया फाइल में है, हमें क्या करना है, इस CSS फाइल को इसके अंदर यानी कि इस HTML में इंक्लूड करना है। इंक्लूड करने के लिए हम क्या करेंगे, फिर वही हेड सेक्शन में सबसे लास्ट में हम एक टैग यूज करेंगे, वही कौन, अब इस style.css को हम HTML में इंक्लूड करेंगे। इंक्लूड करने का तरीका क्या है, देखिए हेड के अंदर सबसे लास्ट में, मतलब हेड जहां बंद हो रहा है वहां पे हम क्या करेंगे, टैग यूज करेंगे लिंक। ये लिंक हेड सेक्शन का टैग है, ये केवल मेटा डेटा का काम करता है ना। लिंक, फिर उसमें रिलेशन REL, रिलेशन का शॉर्ट फॉर्म है REL इक्वल टू हमें लिखना होता है स्टाइल सीट। स्टाइल सीट, हम एक स्टाइल सीट ऐड करने वाले हैं और इसी में एक और एट्रीब्यूट हमें देना होता है HREF हाइपर रेफरेंस, और उसमें हम अपने फाइल का नाम दे देंगे style.css, ठीक है। और इसको बंद कर देंगे। इसको बंद करने की जरूरत नहीं होती, लिंक अपने आप में क्लोज हो जाता है, ठीक है। तो इतना लिखने के बाद जब हम सेव करेंगे, अब ये हुआ क्या, हमने एक्सटर्नली एक सी स्टाइल सीट का फाइल बनाया, इसमें हम जितने चाहे स्टाइल्स ऐड कर सकते हैं, सब जितना चाहे, और हमने इसको लिंक कर दिया यहाँ पे इस टैग के through, link relation R E L equal to style sheet और H R E F equal to this. तो अब ये HTML या हमारा ब्राउजर समझ जाएगा कि इस फाइल को as a style sheet file समझना है और इसको इंक्लूड करना है, वहां पर जो जो भी स्टाइल लिखा हुआ है। देखिए आप, ये ग्रीन लिखा हुआ है, ग्रीन इसको करना है, सेव किया मैंने और हम देखेंगे कि ये दोनों फर्क हो जाएगा, वहां पे दोनों इफेक्ट आ जाएगा। देखिए इसका कलर ग्रीन हो चुका है, इसका कलर ब्लू हो चुका है। तो ये था एक्सटर्नल स्टाइल सीट का कमाल, ठीक है। तो आपको CSS के बारे में बस इतना ही जानना है, इससे ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, इतने से काम अपना हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं JavaScript. तो मैं हर स्टाइल सीट यहाँ से हटा देता हूँ, स्टाइल सीट हमें अभी ज़रूरी नहीं या फिर रहने देते हैं, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब हम बात करते हैं JavaScript की। JavaScript क्या करता है, हमारे HTML पेज को में डायनेमिसिटी यानी कि उसमें एक्टिवनेस पैदा करता है ना। JavaScript एक लैंग्वेज है, क्लाइंट साइड लैंग्वेज है, ये HTML और CSS से अलग है। HTML एक मार्कअप लैंग्वेज है, इसमें कुछ भी एक्शन नहीं होता, ये बस आप कुछ मार्किंग कर दीजिए, कुछ टैग दे दीजिए, वो उस हिसाब से डिज़ाइन हो जाएगा और CSS उसमें स्टाइल कर देगा, उसका कलर बदल देगा, इधर उल्टा सीधा आगे पीछे ऊपर नीचे सब ये कर देगा CSS, ठीक है।
लेकिन एच लेकिन JavaScript इन दोनों से अलग है। JavaScript एक अपने आप में बहुत बड़ा लैंग्वेज है, ठीक है, उसका हम प्रयोग ज़्यादा देखते हैं। JavaScript को पहले देखिए, हमने पढ़ा था कि दो तरीके से इंक्लूड किया जा सकता है HTML फाइल में, पहला इंटरनल, दूसरा एक्सटर्नल। पहले हम इंटरनल को समझते हैं कैसे इंक्लूड किया जाता है। इंटरनल को इंक्लूड करने के लिए वही फिर से आ, हेड के अंदर ही स्टाइल शीट जब खत्म हो जाए, जितने स्टाइल शीट, अब एक बात और ध्यान रखिएगा, एक ही HTML पेज में बहुत सारे स्टाइल शीट को ऐड किया जा सकता है, उसी तरह बहुत सारे JavaScript कोड को भी ऐड किया जा सकता है, ठीक है। तो जब CSS का सारा लिस्टिंग या सारा एडिशन खत्म हो जाता है, तब हम लास्ट में हेड के जस्ट ऊपर हम क्या करते हैं, एक HTML के पास एक और टैग है जिसका नाम है स्क्रिप्ट, ठीक है। इस स्क्रिप्ट टैग के अंदर आप जो कुछ भी लिखेंगे वो JavaScript होगा, ठीक है। JavaScript के आप कोड लिखेंगे वो अपने आप रन होगा। जैसे मैं एक JavaScript का कोड लिखता हूँ, देखिए, अलर्ट हेलो, ठीक है, इसको मैंने सेव किया और सेव करके मैंने इस पेज को लोड किया। ये JavaScript के अलर्ट फंक्शन का कमाल है, ठीक है, अलर्ट। तो हुआ क्या कि ये आपने एक चीज़ गौर किया होगा कि जैसे ही हमने पेज रीलोड किया वो हेलो करके रुका हुआ था, ये पेज लोड ही नहीं हो पा रहा था, है ना। तो JavaScript जब तक अपना काम खत्म नहीं करेगा HTML पेज को लोड नहीं होने देगा। तो आपको एक एग्जाम्पल मैंने दिखाया है ना। अब हम जो यहाँ बात करना है वो समझ लेते हैं JavaScript का। ये था इंटरनल। अब हम बात करते हैं एक्सटर्नली कैसे JavaScript को ऐड करते हैं। तो एक्सटर्नली ऐड करने के लिए हम एक JavaScript का फाइल बनाते हैं और JavaScript के फाइल के लिए एक्सटेंशन होता है डॉट जे एस, JavaScript का शॉर्ट फॉर्म डॉट जे एस। तो मैं एक फाइल बना रहा हूँ मेन डॉट जे एस सपोज, ठीक है। इसमें मैं कोड डालता हूँ अलर्ट हेलो, ठीक है। JavaScript का कोड का हर लाइन सेमीकोलन से एंड होना चाहिए, ठीक है। इसको मैंने सेव किया और अब इसको हमें इस HTML फाइल में किसी न किसी तरह ऐड करना होगा। हमें बताना होगा कि आपको इस JavaScript का यूज़ करना है या इस JavaScript में जो कोड लिखा उसका यूज़ करना है। तो उसे बताने हम कैसे करते हैं, टैग यूज़ करते हैं स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट ही यूज़ करते हैं। इस बार हम क्या करते हैं, इसमें सी इसका सोर्स नाम का एक एट्रीब्यूट है स्क्रिप्ट टैग के पास, उसको यूज़ करते हैं। इसमें इस फाइल का जो हमने बनाया अभी उसका एड्रेस दे देते हैं। हम बोलते हैं कि स्क्रिप्ट टैग में हम, हम पहले स्क्रिप्ट टैग के बीच में हमने स्क्रिप्ट का स्क्रिप्ट लिखे थे ना, अब हम किसको डायरेक्ट बोलते हैं कि नहीं, हम टैग नहीं लिखने वाले, हम कोड नहीं लिखने वाले, हम इस फाइल में JavaScript, इस वाले फाइल में हमने JavaScript के कोड लिख दिए तो आप यूज़ कर लो। तो बस ऐसा करने से ये जो स्क्रिप्ट टैग है ये अपने आप इस कोड को उठाकर इस HTML के साथ लिंक कर देता है, ठीक है। हम देखते हैं जरा, इसको सेव किया मैंने और फिर से पेज को रीलोड किया, आप देखेंगे कि ये हेलो बोल रहा है, यानी कि आपका इस JavaScript का कोड काम कर रहा है, ठीक है। तो ये था एक्सटर्नल वे में JavaScript को ऐड करना। अब हम इस कोड, इस फाइल में, JavaScript के फाइल में कुछ भी JavaScript के कोड लिख सकते हैं और अपने आप वो काम करेगा, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं कमेंट की बात करते हैं। हमने HTML में भी कमेंट ऐड करना देखा था, JavaScript में भी हम कमेंट ऐड कर सकते हैं। कैसे? कमेंट दो तरीके से JavaScript में ऐड किया जा सकता है। एक होता है सिंगल लाइन कमेंट, उसको ऐसे ऐड किया जाता है, दो ऐसे स्लैश, दो फॉरवर्ड स्लैश अगर आप ऐड कर देंगे, इसके बाद जो कुछ भी लिखेंगे एक लाइन में, वो, वो एक लाइन कमेंट बन जाएगा। जैसे I am a comment, ठीक है। लेकिन इसके नेक्स्ट लाइन में जाओगे आप तो ये कमेंट नहीं रहा, अब ये कोड है, ठीक है। अगर ये सिंगल लाइन कमेंट है, एक और, एक और लाइन में कमेंट डालना है तो आपको क्या होगा, शुरू में ही या जहां से भी आपको कमेंट बनाना है उसके बाद से ही आपको डबल स्लैश का प्रयोग करना पड़ेगा, तो ये सिंगल लाइन कमेंट पाइथन JavaScript में ऐड हो जाता है। अगर आपको मल्टी लाइन कमेंट ऐड करना है तो आपको ये वाला सिंबल यूज करना पड़ेगा, एक फॉरवर्ड स्लैश, उसके बाद स्टार, और उसके बाद आप कुछ भी लिखो, कमेंट वन, कमेंट टू, ये सब कमेंट होते जाएंगे, कमेंट थ्री, जहां आपको रोकना है वहीं पर आप ये वाला फिर से लिख दो, मतलब अंदर स्टार फिर ये बंद, इसके बाद कमेंट खत्म हो जाएगा। अब ये कमेंट नहीं रहा, अब ये कोड हो गया। तो कमेंट लिखने के JavaScript में दो तरीके हैं, single line comment, multi line comment. ये सिंगल लाइन कमेंट है, ये वाला क्या है, सिंगल लाइन कमेंट, देख के ही समझ में आ रहा होगा आपको। और ये है multi line comment, multi line comment, इसमें एक से ज़्यादा लाइन में कमेंट लिखा जा सकता है, चाहे आप जितने लाइन में लिखे, बस उसको नीचे करते जाइए, जहां आपको कमेंट ऐड करना है वहां पर ये वाला सिंबल लगा दीजिए, वहीं पर कमेंट रुक जाएगा, ठीक है। कमेंट को हमने सबसे पहले देख लिया क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उसके अलावा JavaScript में वेरिएबल बनाया जा सकता है। वेरिएबल कैसा होता है कि आप मान लीजिए ए में पाँच स्टोर करना चाहते हैं, बी में छः स्टोर करना चाहते हैं, फिर बाद में जाके ए और बी में जोड़ना चाहते हैं। जैसे हम ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं या हम आ, आपने देखा होगा कभी डॉलर से मनी कन्वर्ट, डॉलर से रुपीज़ में कन्वर्ट करने वाला कोई वेबसाइट रहता है ना, डिग्री सेल्सियस से फॉरेनहाइट में कन्वर्ट करने वाले कई वेबसाइट ऐसे फंक्शनलिटी देते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं, जो कुछ भी आप डालते हैं उसको वेरिएबल में स्टोर करते हैं JavaScript के, फिर वहाँ कुछ उस पर कैलकुलेशन करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो वेरिएबल क्या करता है, डेटा स्टोर कर सकता है। किसी भी programminglanguage में आपको वेरिएबल मिलेगा, ठीक है। और हर programminglanguage में वेरिएबल क्रिएट करने का तरीका अलग होता है। JavaScript में वेरिएबल क्रिएट करने का तरीका दो है, ठीक है। हम बात कर रहे हैं किसकी, वेरिएबल्स की। JavaScript में वेरिएबल दो तरीके से क्रिएट किया जा सकता है। पहला तरीका है var का यूज करके, var a या फर्स्ट वेरिएबल, ठीक है। और दूसरा है let का यूज करके, let न्यू वेरिएबल, ये दोनों ही वेरिएबल हैं। वेरिएबल को लिखते समय आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी होती है। क्या? पहला पहला ये कि वेरिएबल के नाम में स्पेस नहीं आना चाहिए। दूसरा, वेरिएबल के नाम का पहला लेटर डिजिट नहीं होना चाहिए। जैसे ऐसे हम नहीं ले सकते, वन ये गलत है, टू ऐसे गलत है ना। फर्स्ट लेटर हमेशा, फर्स्ट जो प्लेस है यानी कि पहला जो कैरेक्टर है वो किसी भी वेरिएबल का, वो पहला क्या होना चाहिए, हमेशा एक कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है। तो दो तरीके हैं, वार और लेट। इससे क्वेश्चन आएगा तो आप बना लेंगे, है ना, ठीक है। इसके अलावा JavaScript में क्या क्या करता है, JavaScript में मैसेज को प्रिंट करने के यानी कि कुछ मैसेज क्लाइंट को दिखाने के या ब्राउजर में दिखाने के तीन तरीके हैं। पहला है तरीका अलर्ट, जैसा जो कि हमने आपको एग्जांपल दिखा दिया था, ठीक है। दूसरा तरीका है डॉक्यूमेंट डॉट राइट। डॉक्यूमेंट जो राइट जो है ये क्या करता है, इसका अगर इसके अंदर आपने कुछ भी दिया हेलो, तो ये क्या करता है, पूरा जो HTML का डॉक्यूमेंट है ना उसके जगह पे जो भी आपने डॉक्यूमेंट HTML का फाइल, सॉरी HTML file में जो कुछ भी आपने उसके बॉडी में लिखा है वो डिस्प्ले होना चाहिए। लेकिन अगर आप डॉक्यूमेंट डॉट राइट यूज़ करोगे ना तो क्या होगा, उन सब के जगह ये वाला ये वाला चीज़ जाकर प्रिंट हो जाता है, ठीक है, मतलब ये जा चला जाएगा बॉडी में। और तीसरा एक और तरीका है console dot log, console dot log. देखो मैं इसमें दिखाता हूँ, I am from console, मैं इसको करता हूँ रन। कंसोल डॉट लॉग का जो आउटपुट है वो कुछ केसेस में आउटपुट देखने के काम आता है। देखो आप, मैं इसको सेव कर रहा हूँ और इसका इफेक्ट देखने के लिए ये कहाँ प्रिंट होगा देखने के लिए आपको क्या करना होगा, इस पेज को राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट मोड में खोलना होगा। इंस्पेक्ट यहाँ पर दोनों विंडो चलते रहेंगे। इंस्पेक्ट में हमें कोड दिखता है और यहाँ से इंस्पेक्ट को, इंस्पेक्ट वाले विंडो में आपको कंसोल पे जाना होगा, ठीक है। और अब अगर मैं इस फाइल को, इस इस HTML file को रीलोड करूं तो अब देखिए ये प्रिंट हुआ ना यहाँ पे I am from console. ये क्यों हुआ, क्योंकि हमने एक कोड लिखा था कंसोल डॉट लॉग। तो कंसोल में इस इस जो भी आप यहाँ दोगे ना उसको लॉग कर देगा। लॉग करे, लॉग करने का मतलब होता है वहाँ पर जाकर प्रिंट कर देगा। आप यहाँ पढ़ सकते हैं कि इस पेज ने ये जनरेट किया, ठीक है। तो ये था सी JavaScript का कुछ एग्जाम्पल्स जिसमें कि आप तीन तरीके जिसमें कि आप प्रिंट कर सकते हैं किसी चीज़ को HTML के या वेब या ब्राउज़र में, ठीक है। पहला है अलर्ट, जो कि एग्जांपल आप देख चुके हैं। दूसरा डॉक्यूमेंट डॉट राइट, तीसरा है कंसोल डॉट लॉग, ठीक है। तो वेरिएबल भी क्रिएट करना आपने सीख लिया। चलिए आपको वेरिएबल का मैं प्रयोग बताता हूं, ठीक है। मान लीजिए मैंने एक वेरिएबल बनाया var first equal to पंद्रह, ठीक है, var second equal to twenty, ठीक है, और var sum equal to first plus second, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ प्रिंट कर रहा हूँ console sum of two numbers is, और यहाँ पे कॉमा लगा के मैंने यहाँ कर दिया सम, है ना। तो ये मैं क्या कर रहा हूँ, इसमें बहुत ज़्यादा अगर आप जाओगे तो आपको बहुत चीज़ें सीखनी पड़ेगी, तो इसमें बहुत ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। वेरिएबल का प्रयोग देखिए आप, अगर मैं अब पेज को लोड करूँ और वही कंसोल में ही खुला रखूँ तो क्या होगा, देखिए आप क्या बोला, sum of two numbers is thirty five, जोड़ दिया ना उसने, एडिशन कर दिया। तो ऐसे वेरिएबल का प्रयोग किया जाता है। वेरिएबल में हम कुछ भी डेटा को स्टोर कर सकते हैं एंड then उस पर हम बहुत सारे ऑपरेशंस कर सकते हैं, ठीक है। समझ में आ गई बात आपको। तो ये जो वेरिएबल है ये JavaScript में कितने तरह के वैल्यू रख सकता है, इंटीजर वैल्यू रख सकता है, और ऐसे वैल्यू को फ्लोट वैल्यू कहते हैं, जैसे 2.56। तो इस ये क्या था हमारे लिए डेसिमल वैल्यू या दशमलव वाला वैल्यू होता है, लेकिन computer के लिए यह है फ्लोट टाइप का वैल्यू, ये फ्लोट है, ठीक है। और जिसमें दशम डेसिमल नहीं रहता ये है इंटीजर, ठीक है। उसके अलावा इस तरीके की चीज़ें जैसे हेलो जिसमें कैरेक्टर्स होते हैं, ये स्ट्रिंग है, ये JavaScript में क्या है, स्ट्रिंग, ठीक है, स्ट्रिंग टाइप का डेटा टाइप है। उसके अलावा वैल्यू भी है ट्रू फॉल्स, ये दो वैल्यू है, इसे कहते हैं बूलियन वैल्यू। बूलियन वैल्यू हम बेसिक में बूलियन वैल्यू पढ़ कर आए हैं, ठीक है। उसके अलावा ऑन ऑफ हमने पढ़ा था ना, ऑन ऑफ यस नो, ये वही है ट्रू फॉल्स है ना, उसे बूलियन वैल्यू कहते हैं। इसके अलावा डेटा टाइप होता है एरे। एरे कैसा होता है, एरे इस तरीके का होता है, देखो एक दो तीन चार, मतलब एरे में एक से ज़्यादा वैल्यू को एक साथ स्टोर किया जा सकता है, ठीक है। उसके अलावा एक और डेटा टाइप होता है पाइथन JavaScript में, उसका नाम है ऑब्जेक्ट। क्या नाम है, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट के पास बहुत सारे प्रॉपर्टीज होती हैं, और वो प्रॉपर्टीज कैसे होती हैं इसको हमें अभी जानने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही जानना बहुत है फिलहाल के लिए, जो हम एग्जाम देने जा रहे हैं उसके लिए, ठीक है। इतना समझने के बाद चलिए मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। मैं एक, एक नया कॉन्सेप्ट आपको दिखाता हूँ जिसका नाम है इवेंट। इवेंट देखो, आप अपने computer में कुछ भी करते हो ना, वो एक इवेंट है। जैसे आपने एक माउस क्लिक किया वो एक इवेंट है, अगर आपने माउस को मूव किया वो एक इवेंट है, राइट क्लिक किया वो एक इवेंट है। उसी तरह हमारे HTML डॉक्यूमेंट यानी कि web web page web server पे भी इवेंट्स होते हैं। जैसे आप किसी बटन को क्लिक करते हैं वहाँ एक इवेंट होता है, क्लिक इवेंट है ना। तो JavaScript इन इवेंट्स पर एक्शन कर सकता है, ठीक है। तो उसे हम इवेंट हैंडलिंग कहते हैं। तो हम देखेंगे जरा JavaScript इवेंट हैंडल कैसे करता है। उसके अलावा आपको याद होगा हमने बात की थी कीवर्ड्स की, जो JavaScript है उसके पास बहुत सारे कीवर्ड्स हैं, जैसे वी ए आर, ये वार नाम का एक कीवर्ड होता है जो वेरिएबल क्रिएट करने के काम आता है। उसी तरह लेट एक कीवर्ड है जो ये भी वेरिएबल क्रिएट करने के काम आता है, ठीक है। तो उसी तरह फंक्शन नाम का भी एक कीवर्ड है JavaScript के पास, जिसके थ्रू हम एक फंक्शन बना पाते हैं और फंक्शन को हम नाम कुछ भी दे सकते हैं, माई फंक्शन। और फंक्शन की पहचान होती है कि इसके पास पैरेंथेसिस होता है, ठीक है। और फंक्शन ऐसे शुरू होता है, ठीक है। इसे कहते हैं फंक्शन की बॉडी। इसके इस इन दोनों के बीच हम जो कुछ लिखते हैं इसे फंक्शन की बॉडी कहते हैं, ठीक है। और फंक्शन की खासियत क्या होती है, देखो आप जब भी ये फंक्शन रन होगा तो ये वाला स्टेटमेंट या ये कोड एग्जीक्यूट होगा। इसके बाद आप इसमें बहुत सारे कोड दे सकते हैं, बहुत सारे लाइंस दे सकते हैं, कितने भी लाइन आप चाहें, मैं फिलहाल के लिए एक ही दे रहा हूँ। और इस फंक्शन की खासियत ये होती है कि जैसे ये जो लाइंस थे, ये क्या हुआ, जैसे ही HTML लोड हुआ ये अपने आप एग्जीक्यूट हो गए। लेकिन ये जो फंक्शन है ना, ये अपने आप एग्जीक्यूट नहीं हुआ। ये फंक्शन एग्जीक्यूट तब होगा जब हम इसको कॉल करेंगे, ठीक है। इसको कॉल करेंगे, इसको कॉल कर हम कर सकते हैं कैसे, ऐसे देखो, ये कॉलिंग है, ये फंक्शन कॉलिंग है, ये फंक्शन के डेफिनेशन है, इससे हम फंक्शन को डिफाइन कर रहे हैं, इससे हम फंक्शन को कॉल कर रहे हैं, ठीक है। तो एक चीज देखिए JavaScript कैसे इवेंट हैंडल करता है। हमने इस JavaScript में ये फंक्शन लिख दिया और हम जाते हैं HTML फाइल में अपने, और यहाँ पर हम एक बटन क्रिएट करते हैं। JavaScript के पास, सॉरी HTML के पास एक बटन नाम का भी टैग है जो, जो कि एक बटन क्रिएट करता है, ठीक है। और इस बटन टैग के अंदर हम क्या करते हैं, एक क्लिक इवेंट को कॉल करेंगे। जैसे JavaScript के पास क्लिक इवेंट को हैंडल करने के लिए एक ऑन क्लिक नाम का एक एट्रीब्यूट है जो HTML में हम लगा सकते हैं। ऑन क्लिक इक्वल टू हम फंक्शन का नाम लिख देंगे। फंक्शन का नाम क्या था, माई फंक्शन, ऐसे। तो क्या होगा, जब भी इस बटन पे क्लिक होगा तो ये माई फंक्शन अपने आप कॉल हो जाएगा। ऑन क्लिक लगाया ना हमने इवेंट, तो जैसे ही इस बटन पर ऑन मतलब क्लिक इवेंट होगा तो ऑन क्लिक, क्लिक होते ही ये क्या करेगा, इस माई फंक्शन जो फंक्शन है जो हमने यहाँ लिख रखा है इसको कॉल कर देगा, और इसके कॉल करने पर इसके अंदर जो भी स्टेटमेंट होंगे वो एग्जीक्यूट हो जाएंगे। चलिए हम एक एग्जांपल देखते हैं। हम बटन को कुछ नाम देते हैं माई, या मैं इसको नाम देता हूँ क्लिक मी, है ना। अभी देखो आप इसका क्या आ, रिजल्ट होगा, HTML में क्या होगा। रिफ्रेश किया मैंने, ये देखिए एक बटन बन गया, और जैसे ही मैं इसको क्लिक करूंगा ये, ये फंक्शन माई फंक्शन कॉल हो गया, है ना। इसे कहते हैं इवेंट हैंडलिंग, है ना। तो बहुत सारे इवेंट्स हैं इस तरीके के हैं JavaScript में। एक तो मैंने ऑन क्लिक आपको दिखा दिया, इसके अलावा इन, ए, क्या है इवेंट, आ, इसके अलावा कुछ इवेंट्स हैं। देखिए मैं बता देता हूँ आपको, एक मल्टी लाइन कमेंट लिखता हूँ मैं, तो उसी में लिख देता हूँ ताकि एग्जीक्यूट ना हो। Multi line comment, comment execute नहीं होते हैं, आपको पता, आ, मैंने बता भी दिया और आप दिमाग में भी रखेंगे। एक है क्लिक इवेंट, ठीक है, एक है माउस ओवर, आप किसी किसी चीज़ पे माउस को बस ऐसे ले जाते हैं ना उसके ऊपर, तो वो भी एक इवेंट होता है। माउस आउट, ये भी एक इवेंट है, माउस आउट है ना, माउस जब किसी चीज़ पे गया और वहाँ से बाहर आया तो भी एक इवेंट होता है, है ना। इसके अलावा ऑन लोड एक इवेंट है, on load. On load event क्या होता है कि जब एक वेब पेज हमारा पूरी तरह लोड हो जाए तब किसी काम को करवाना है, लोड होते ही किसी काम को करवाना है तो ऑन लोड इवेंट लगाते हैं। इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसको ध्यान में रखना आप कि कोई डॉक्यूमेंट जब वेब पेज या वेब डॉक्यूमेंट पूरी तरह लोड होने के बाद कोई इवेंट, कौन सा इवेंट ट्रिगर होता है, वो होता है ऑन लोड, ठीक है। तो ये कुछ इवेंट्स हैं। इसके अलावा मैं आपको एक लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में वीडियो के, वहां से आप जाओगे तो आपको पूरे इवेंट्स की एक लिस्ट मिलेगी कुछ, तो उसको आप एक बार नज़र मार लेना, ठीक है। और जब इसके क्वेश्चंस रिलेटेड आएंगे तो मैं इसको और एक्सप्लेन कर दूंगा। अभी इसमें एक्सप्लेन करने का मतलब है कि आपके दिमाग को बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करना, इसलिए हम JavaScript में इससे ज़्यादा चीज़ें नहीं देखेंगे अभी के लिए। अगर ज़रूरत लगेगी तो मैं इस पर और वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो फिलहाल के लिए इतना आप समझिए, इतना मेरे ख्याल से अगर आप नहीं जानते हैं programming को तो इतना भी समझने में आपको बहुत समय लगेगा। इस वीडियो को दो बार तीन बार देखिए, है ना, इसको शेयर भी करिए ताकि दूसरे भी इससे लाभान्वित हो सकें। इसको Like करिए और चैनल को Subscribe करिए। आज की वीडियो में इतना ही, कल मिलते हैं हम कुछ नई टॉपिक के साथ जो कि आपके exams के लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। धन्यवाद।